आज से हम स्टाट करने वाले हैं class 11 का syllabus जो की है mathematics class 11 का mathematics का अपन syllabus स्टाट करने वाले हैं पूरा उसकी definitions भी पढ़ेंगे हर एक definition पढ़ेंगे और हर एक question को solve करेंगे तो आज मैं बता रहा हूं chapter first जिसका पहला topic है sets तो मैं आपको sets के बारे में पूरा बताऊंगा कि sets होते क्या है इसको किसे define करते है everything सब कुछ यहां पर बता जाएगा हर एक question बताएंगे example solve करेंगे सब कुछ मैं आपको step by step solve करूँगा और आपको इन सारे चीजों का PDF भी मैं आपको इस description के अंदर provide करा आप ओके तो सबसे पहले हम chapter first लेते हैं और chapter first का लेते हैं हम sets आपको पता है chapter first क्या sets देखिए जैसे ही मैं set को describe करता हूं कि set क्या होते है तो मैं इसकी definition देता हूं set की पहले मैं आपको definition देता हूं फिर उसके बात बताँगा set की definition किस तरह से आप बना सकते हैं तो set की definition क्या होती है देखिए a set is a well defined collection of objects एक set क्या होता है, well defined collection होता है किसका objects का, क्या आप object को well defined करकर फिर उसका collection बनाएं, तो वो set के लाता है, समझे, एक set वो होता है जिसके अंदर objects होते हैं, जो की well defined होते हैं, मतलब उनकी properties आपको पता होती है, कि इसके अंदर किस तरह की property ये follow कर रहा है, ओके, देखिए मैं सारे numbers रख दिये, okay, मैंने purple color का button लिया, जिसके अंदर मैंने बहुत सारे numbers रख दिये, अब इसके अंदर आ रहे हैं, देखिए मैं आपको बता दाओ, अब इसके अंदर complex number भी आ रहा है, इसके अंदर imaginary number भी आ रहा है, इसके अंदर integers भी आ रहा है, इसके अंदर odd numbers भी आ र कर रहा है यह किस property को follow करके नमबर इस बड़तन के अंदर रखे गए या फिर यह किस property को follow करकर यह बड़तन के अंदर ये numbers रखेगाई आप नहीं बता सकते तो मैंने numbers का एक group बनाया समझिए यह collection लिया मैंने जो कि आप नहीं even numbers है इसके अंदर जितने भी even numbers है मैं जो कि दो से divide हो जाते हैं मैं सारे numbers यहां से उठा कर यहां रख रहा हूं है न देख ओ आधा है मैंने 20 मैंने 52 फिटा है ये हीवन नमबर मैने 6 यह भी Mmm नमबर मैंने 100 यह भी 11 number ओके तो यह क्या हो गया यह collection हो गया ने कॢ़ा बटन का अंदर क्या आएंगे सिर्फ इस वटन का अंदर सिर्फ आएंगे आपके even numbers और even numbers की property पता है क्या होते हैं जो क्या do से Divide हो जाते हैं जो के fully divide होते हैं Sam अध़लब रीमेंडर आपका zero आना शीतों वो होते हैं even numbers ठीक है तो यह क्या हो गया collection of even numbers जैसे collection of even numbers हुआ तो यह well defined हो गया, देखिए, क्योंकि आपको यहाँ पर पता नहीं था कि नंबर किस property को follow कर रहे है या फिर किस condition के according आ रहे हैं यहाँ पर, आप नहीं बता सकते हैं कि अगला number कौन सा आएगा, आप बता सकते हैं यहाँ पर नहीं बता सकते, क्योंकि इसलिए यह हो गय यह well defined हो जागा, क्योंकि मुझे पता है इसके अंदर आ रहे हैं सिर्फ और सिर्फ even numbers, इस collection के अंदर सिर्फ कैसे number आ रहे हैं, even numbers जो कि 2 से divided होगा, 20 भी 2 से divided होगा, 6 भी 2 से डिवाइड होगा, 100 भी 2 से डिवाइड होगा, तो यह होते है not well defined, not well defined मतलब यह होता है कि जिसक की properties नहीं बता सकते कि किस property को follow करकर आ रहा है, और यह collection जो है well defined, यह well defined क्यों है, क्योंकि आप बता सकते हैं इसके अंदर सिर्फ even numbers है, तो यह हो गया well defined और यह हो गया not well defined, तो आप मैं आपको systematic पूरा बता देता हूँ एक बार, देखिए, set क्या होता है, एक set होता है, जो क collections होता है, collection होता है object का, और objects कैसे हो गांगे, well defined, a set is a well defined collection of objects का, आप objects क्यों हो जाएंगगे यहापर, मतलब, objects के दो आप members के दो, या फिर और हो सकते हैं मतलब collection of members हो सकते हैं elements क्या सकते हैं आप इनको जिसे 6 हो गया members 52 members हो गया 100 members हो गया और 20 members हो गई चारों के चारों इसके members हो गया है ठीक है अब देखिए आगे यह चीज़ आपको किलियर हो चुकी है सेट क्या होता है एक well defined जिसके अंदर object जो होते हैं वो सिफ कैसे होंगे well defined objects होंगे not well defined नहीं होंगे ठीक है कैसे objects होंगे well defined अब देखिए मैं आपको बताता हूं not well defined collections क्या हो जाएंगे not well defined collection हो जाएगा आपका a set of story in the world a set of देखिए मैं आपको यहां पर खोड़ा बता देता हूं देखिए यहां पर बता रहा है फॉस्ट मैंने एक्जामपल लिया है not well defined collections का not well defined collection वो collection जो well defined नहीं है जिसके बारे में आप properly बता नहीं सकते कि यह किस तरह का collection a set of scary story आप दुनिया में आपको पता है कि scary story in the world के मतलब दुनिया में कितनी story हैं बहुत सारी scary story है तो आप उनके बारे में proper बता सकते कि हाँ यही story वो लेंगे या फिर यही collection के अंदर आएगी तो a set of scary story इसका अंदर बहुत सारी scary story आ सकती है जिसके बारे में अपनको पता नहीं है एक और example लिया five players in the football okay मैंने एक और example लिया not well defined का five best player in the football तो आप football के अंदर कोई से पांच player बता सकते नहीं बता सकते क्योंकि बहुत सारे player तो आप किसी भी पांच player के बारे में specifically बता नहीं सकते तो आप यह हो गया आपका not well defined यह well defined नहीं है क्योंकि आप इसके बारे में specifically बता नहीं सकते Similarly, यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ, a set of scary story, कि आप इसके बारे में भी specifically नहीं बता सकते हैं, मतलब एक property नहीं बता सकते हैं, उसमें set तो बता दिये कि डरावनी कहानी होगा है, आप इसके बारे में नहीं बता सकते हैं, तो यह not well-defined collections होगा है, अब well-defined collections क्या हो जाएंगे, जैसे मैंने बताया, odd natural numbers less than 10, अब यहाँ पर यह define कर दिया रहा है, odd natural numbers less than 10, के natural numbers, मैंने बता रहा हूँ, well-defined collection, well-defined मतलब collection मतलब एक group, odd natural numbers less than 10, सारे natural numbers जो की 10 से कम है, कौन कौन सो जाएंगे, 1, 3, 5, 7, 9, अब इसी के अंदर वो रेगा, इसके बाहर वो जाएगा नहीं, तो यह well-defined होगा है, इसने हाँ पर specifically बोल दिया है, सारे natural numbers, जो की 10 से कम है, ओके, तो यह 10 से सारे natural numbers यह गिंती के 5 है, तो यह well-defined होगा है, क्योंकि मुझे पता है, इसके अंदर natural numbers आएंगे, और वो natural numbers 10 से कम होगे, तो यह मुझे properly पता है, यह specifically उसने पता दिया, 10 से कम, second example यह, the set of all integers, अब set of all integers बोला, इसने, set of all integers भी एक well-defined collection है, क्यों है, क्योंकि आपको पता है, यह z जो है, यह set का नाम है, इन आपको आगे आगे describe करूँगा, तो the set of all integers, integers मतलब इसके अंदर ना को rational numbers आएंगे, और ना ही irrational numbers आएंगे, और ना ही इसके अंदर complex number आएंगे, और ना ही imaginary आएंगे, इस set के अंदर सिफ कैसे number आएंगे, इस set के अंदर आएंगे, सिफ integers, integers number आएंगे, integers के बाहर नहीं जाएंगे, तो यह specifically आपको बता दिय तर्ड आता है n the set of all natural numbers उससेट का नाम क्या है capital N the set of all natural numbers सारे natural numbers अब ना तो इसके अंदर rational number आएंगे ना irrational number आएंगे ना complex आएंगे ना है आपके decimal numbers आएंगे और जो भी नंबर्स होते हो नियाएंगे सिफ कौन कौन से नंबर आएंगे इसके अंदर आएंगे सिफ natural numbers natural numbers मतलब 1 से लेकर infinity तक कोई से भी numbers आ सकते 12345678910 से लेकर and so on तो सारे कैसे आएंगे natural numbers तो आपको पता है ये natural numbers का set है तो इसके अंदर सिफ natural numbers ही आएंगे तो यह हो गया well defined collection अब set की कुछ properties होती हैं जिसको मैं आ बारे में आपको describe कर देता हूँ कि set की कुछ properties क्या होती है अब set की आपने definition पड़ी a set is a well-defined collection of objects के set जो होता है एक well-defined collection होता है किसका object का जिसके बारे में आपको total properties पता होती है उस set के बारे में किसके अंदर किस तरह के elements आएंगे या फिर किस तरह के objects आएंगे अब इसकी कुछ properties होती है देखिए important points for set एक set के लिए important point क्या होते है कि आप set को किस तरह से describe कर सकते हो किस तरह से लिख सकते है properties और set मैंने पता रहा हूँ है यहाँ पर देखिए या फिर members के सकते हैं उनके अंदर आने वाले objects जो होते हैं जैसे मैंने बताया तबको 5,6,10,9 जो भी set के अंदर आएंगे या तो आप उसको objects के सकते हैं उनको या फिर elements के सकते हैं या फिर members के सकते हैं यह सब synonym terms है sets are usually denoted by capital letter sets का नाम जो रखते हैं आप किसका यूज करते हैं capital letter का आज अब कोई से भी set को जब लिखेंगे तो उसका नाम के से लिखेंगे आप उसके नाम के लिखेंगे आप capital letter में कि वो capital letter के अंदर ही आएगा ओके मलब उसके set का नाम लिया जैसे मैंने odd number का नाम लिया odd number का collection लिया odd numbers का मैंने collection लिया जो की दस्ते का मैं तो odd number collection के विखेंगे 1,3,5,7,9 की सारे odd numbers हो गए और इसके collection को इखटा करूँगा मैं तो यह 1,3,5,7,9 यह क्या हो गई इसके members हो गई या फिर objects के सकता हूँ या फिर elements के सकता हूँ और इसके पूरे collection को मैं एक नाम देता हूँ capital O तो capital O उस sets का नाम है और उसको से denote करूँगा मैं तो capital O या फिर A, B, C, X, Y, Z यह क्या है करेंगे और हमेशा denote काई से करते हैं capital letter से किसी set को denote करना तो काई से करेंगे capital letter से एक property यह हो गई the elements of a set are represented by small letters the elements of a set के जो elements है set के are represented by small letters कि जितने भी elements या फिर objects या फिर members होंगे उन सभी को हमेशा हम small letter में लिखते हैं उसको हमेशा हम small letter से represent करेंगे उस state के अंदर अब देखिए मैं आपको कुछ कुछ चीज़ों बताता हूं जिससे कि आपको और चीज़ा असानी से clear हो जाएंगे देखिए if a is an element of a set a कि a एक element है या फिर एक object है या फिर member है किसका set a का capital a आया मतलब उस state का नाम क्या है ठीक है तो अगर a element है a का small a element है capital a का तो हम किस तरह से लिखेंगे a belongs to a हम इस तरह को use करेंगे और यह sign है belongs to का a क्या है यहापर उस state का नाम है और small a क्या है element है उस state का तो we say that a belongs to a we say that a belongs to a यह चीज़ के लिए रोगए अब एसी second अगर बी एक बी एक element नहीं है set a का अगर बी element नहीं है एक set a का तो हम लिखते हैं बी does not belongs to a इस ट्रम से लिखते है यह belongs to का sign क्या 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 एक रॉस का sign लगाना है ठीक है उसके उपर तो बी डज नाट बिलांग टू ए इस डाज नाट बिलांग टू ए क्यों क्योंकि बी element नहीं है एक एंड रीड बी डज नाट बिलांग टू ए इस तरह से पढ़ते हैं इसको इस वाले टम को इस तरह से पढ़ा जाते हैं ओके गर बी अगल मेंट है का तो बिलोंग स्टू ए बिलोंग सटू ए ओर विलोंग स्टू ए बिलोंग सटू ए गयो इसक क्ली ने मैंने जिसके अंदर मैंने कुछ elements रखे 1,2,3,4,5 कि सारे मैंने इसके elements या फिर आप कह सकते objects या फिर आप कह सकते members है एक set लिया ए उस set का नाम क्या है capital A उसके अंदर कैसे 12345 आपको पता है इस set के अंदर 1 से लेकर 5 तक के नंबर आ रहे हैं उस सारे नंबर कैसे तो आप यह well defined हो गया और इसके अंदर 1 से लेकर 5 तक के नंबर आ रहे हैं तो आप इसको इन terms में कैसे लिख सकते हैं इन दोनों terms में आपको बताता हूं देखें मैंने एक element लिया वन तो वन कहां पर बिलों कर ना आए हैं भागार बन बिलोंकर रहा है से के अंबर आफ्कोर्स टू लिया मैं ने तो फिलांग कर रहा है एक अंदर इसको यस तो बिलॉंग स्टू ए और अगर में इस तरह से लिकूं जैसे मैंने के अलिमेंट लिया एट तो आप देखिए एट लिया मेंने तो एट इस एक अंदर बिलॉंग कर रहा है क्या इसका अंदर एट है नहीं है तो एट गया हुजाएगा एट जो है वो ड़स नट बिलॉंग एट जो है वो ड़स नोट बिलॉंग टू एट सिमिलरली एसे में एक सेट लिया बोवेल्स का इंगलिश के वोवेल्स दे कलेक्शन ओफ वोवेल्स और इंगलिश ओके तो कितने होते हैं एई आई ओ यू आपको पता है स्मॉल लेटर में डिनोट करते हैं इनके अलिमेंट सेट का नाम क्या हो गया अब कैपिटल वी तो आप मैं चाहूँ तो इसको इस अलिसकता हूँ अ बिलॉंग टूवी बतलब में यह चीज़े जो है ना मैंने आपको अब एकस्ट्रा बताईए तो आपका पूरा सेट हो गया यह भी आपका पूरा सेट हो गया मैंनी सिर्फ यह आले चीज़ा आपको यह आले चीज़ा आपको मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ तो A बिलोंगस टू A and U बिलोंगस टू V ओके अब थर्ड मैंने लिया odd numbers ले लिये तो odd number का नाम के लिये मैंने capital O तो 1, 3, 5, 7, 9 यह सारे क्या है odd numbers odd numbers और वो भी कहां से कहां तक है less than 10 10 से कम है सारे तो मुझे यह proper define है यह well define है मुझे पता यह odd number का collection है और इसके अंदर 1, 3, 5, 7, 9 ही आएंगे और इसके अंदर 10 से कम ही number है तो यह well define होगे है तो 5 बिलोंग करता है E पर 9 बिलोंग करता है E पर 5 भी E के अंदर है और 9 भी E के अंदर है तो अब मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूँ मतलब अगर मैं को यह सा book के अंदर दिखता तो मैं समझ जाऊँगा 5 एक element है जो कहां पर है E set के अंदर तो I hope आपको यह set वाला पूरा proper समझ में आया होगा अगर आपको कोई सी भी problem आती है तो आप comment box के अंदर मुझे पूच सकते हैं and then मैं आज से ही जिसाद मैंने set के वीडियो बनाई है अब मैं next इसकी exercise बताऊँगा और फिर इसके बाद exercise बताऊँगा फिर और सांसाथ में मैं आपको बताऊँगा कि इसको किस तरह से लिख सकते हैं इसको represent करने के तरीके कैसे किसी set को तो please share करिए इस वीडियो को जितना आप कर सकते हैं and like the video and subscribe the channel thank you so much